हेलो साथियों, welcome to royal study. दोस्तों, मध्य प्रदेश पटवारी 2023 की स्पेशल एग्जाम का एनालिसिस लेकर फाइनली हम आपके लिए आ चुके हैं और आज 16 मार्च 1st shift का एनालिसिस हम कवर करेंगे। जैसा कि आप सभी को पता ही है, हम पूरी डिटेल के साथ में एक एक चीजें कवर करते हैं आपके लिए और सभी क्वेश्चंस हम आपको लेकर आते हैं आपके लिए। ऐसा नहीं रहता है कि हम आधे अधूरे क्वेश्चन से आपको करवा देते हैं, पूरे A to Z सभी आठों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस और सभी पूरे पूरे क्वेश्चंस हमें मिल चुके हैं। क्लियर है? इस वीडियो की पीडीएफ के बारे में पहले बता दें, काफी सारे लोगों का क्वेश्चन रहता है यही कि पीडीएफ कहां पर मिलेगी। एप्लीकेशन पर ये वाली जो प्रोसेस है अगर इसको फॉलो करते हैं आप तो पीडीएफ मिल जाएगी। हमने कल वाली दोनों पीडीएफ डाल दी है, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा। एप्लीकेशन पर जाइए, ये प्रोसेस फॉलो करके वहां पर मिल जाएगी। बाकी इस वीडियो की जो पीडीएफ है ये भी हम डाल देंगे, आप बिल्कुल इसकी टेंशन मत लीजिएगा। पटवारी की स्पेशल टेस्ट सीरीज है, 299 रुपए की टेस्ट सीरीज ओनली ऑन 149 में स्पेशल आपकी डिमांड पर हमने कर दी है, तो आप जल्दी से जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा क्योंकि सीमित समय के लिए ऑफर है, उस बाद में वापस से प्राइस इसकी बढ़ जाएगी। गाइज, हमारे पास सभी आठों सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आ चुके हैं जिनको हम पूरे सॉल्यूशन के साथ में यानी विद आंसर भी हम कवर करेंगे और एक्स्ट्रा डिटेल भी आपको उनके बारे में बताएंगे। क्लियर है? तो इन आठों सब्जेक्ट को आप पूरा देखिएगा इस वीडियो को, और ये वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया गाइस तो आपको मतलब और कोई वीडियो देखने की जरूरत नहीं रहेगी। फाइनली स्टार्ट करते हैं अब बिना टाइम वेस्ट किए। हम सबसे पहले हम बात करते हैं जीके और करंट अफेयर की, कि जीके और करंट अफेयर में कहां कहां से क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। बट उससे पहले थोड़ी सी छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, आप सभी से, कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आपने चैनल पर पहले बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को आप दबा दें जिससे जो भी नया वीडियो है हमारा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता है। क्लियर है? और आप बार बार चैनल पर विजिट करके परेशान ना हो, आप नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा ताकि जैसे ही वीडियो डलेगा आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। क्लियर है? एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां पर पीडीएफ इसकी मिल जाएगी। देखिए, पहला क्वेश्चन आपसे बना है जीके और करंट अफेयर का। नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक में कितने मीटर भाला फेंका था? देखिए, टोक्यो ओलंपिक आप सभी को पता ही है और काफी ज्यादा चर्चित है ये नीरज चोपड़े, जो कि टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने स्वर्ण मेडल जीता था, आप सभी को पता ही है। तो उस टाइम पर ये जो टॉपिक था काफी ज्यादा चर्चित था। क्लियर है? तो इन्होंने जो है 87.58 मीटर यानी 87.58 मीटर का जो भाला है ये फेंका था इन्होंने, और ये रिकॉर्ड इन्होंने बेसिकली बनाया था। 2021 में बेसिकली ये हुआ था। नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2020 ओलंपिक जो हुआ था इसमें पुरुषों की स्पीयर टॉस गोल्ड पुरस्कार इन्होंने जीता था। क्लियर है? A to Z detail है, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, आने वाले शिफ्ट में भी यहाँ से क्वेश्चन आपके पूछ रहेंगे। गाइस, भाला फेंक खेल के साथ में ये जुड़े हुए हैं, ये क्वेश्चन भी बनता है आपका जो कि कांस्टेबल बना था, और 2018 एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक इन्होंने जीता था। इसके अलावा 2018 एशियाई खेलों में उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक ये थे। क्लियर है? इसके अलावा 18 का जो राष्ट्रमंडल खेल हुए थे इसमें भारत के लिए इन्होंने स्वर्ण पदक भी जीता था। क्लियर है? भारत के नीरज चोपड़ा जो है ये अभिनव बिंद्रा के बाद ओलंपिक चैंपियन बनने वाले केवल दूसरे व्यक्तिगत भारतीय एथलीट बन गए हैं, क्योंकि इन्होंने जो है टोक्यो ओलंपिक में पुरुषों की भाला फेंक में स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। और नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक स्वर्ण जीतने के लिए 87.58 मीटर का सर्वश्रेष्ठ प्रयास किया है। तो ये आप याद रखिएगा कितने मीटर का भाला फेंका था, क्योंकि रिकॉर्ड तोड़ इन्होंने काम किया था, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा गया है, जो कि करंट का क्वेश्चन है 2020-21 का। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, हाल ही में खजुराहो नृत्य महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो 49वां संस्करण ये आयोजित हुआ है। हमारी 2023 की जो मध्य प्रदेश की करंट अफेयर है लॉन्च हो चुके हैं और उसमें काफी डीपली हमने कवर किया है खजुराहो नृत्य महोत्सव को, एक एक पॉइंट कवर किया है, तो उसमें इसके बारे में पूरी डिटेल हमने दी है।
और वहीं से ये क्वेश्चन डायरेक्टली सीधा सीधा पूछा गया है। हाल ही में खजुराहो नृत्य महोत्सव का कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो 49वां संस्करण ये आयोजित हुआ है। देखिए 20 फरवरी से चालू हुआ है ये 2023। विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है खजुराहो और यहाँ खजुराहो में ही खजुराहो के सांसद तथा भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष विष्णु दत्त शर्मा, इन्होंने इसका शुभारंभ किया है। क्लियर है? तो ये भी पूछा जा सकता है कि किसने किया है और 7 दिन दिवसीय है, ये 7 दिनों तक चलता है। क्लियर है? 49वां खजुराहो नृत्य समारोह है 2023 का और 26 फरवरी तक ये चला है। क्लियर है? 20 से स्टार्ट होकर 26 तक चला है। तो कब तक चला है ये चला है आपका जितना भी आपके आबकारी का जो पेपर चला है 20 तारीख से स्टार्ट हुआ था, 26 तारीख तक चला था। तो आपको एक्स्ट्रा कोई चीज याद रखने की जरूरत नहीं है। अब आप याद रख लीजिएगा कि आबकारी का पेपर कब से कब तक चला था, 20 तारीख से 26 तारीख तक चला था। सेम उसी टाइम पीरियड में आपका खजुराहो नृत्य महोत्सव 20 से 26 तक चला था। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन बना है मध्य प्रदेश शासन संस्कृति विभाग द्वारा उस्ताद अलाउद्दीन खान संगीत एवं कला अकादमी मध्य प्रदेश संस्कृति परिषद भोपाल के माध्यम से विश्व धरोहर पर्यटन स्थल नगरी है खजुराहो, इसमें प्रतिवर्ष खजुराहो नृत्य समारोह का आयोजन किया जाता है। तो किस किस के अंतर्गत किया जाता है? देखिए संस्कृति विभाग द्वारा उस्ताद अलाउद्दीन खान संगीत कला अकादमी और मध्य प्रदेश संस्कृति परिषद इनको ये संयुक्त रूप से करते हैं इसका आयोजन। बेसिकली ये आप इतना याद रखिएगा। और खजुराहो नृत्य महोत्सव जो है इसकी शुरुआत हुई थी 1975 में, तब से लेकर आज तक ये जो नृत्य समारोह है ये खजुराहो के सुप्रसिद्ध मंदिरों के प्रांगण में आयोजित होता आ रहा है। क्लियर है? पूरी डिटेल यहाँ पर हमने आपको बतला दी है। अगला क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बना है आपका, शक को किसने परास्त किया था? इन्हें शकों को जो परास्त किया था किसने किया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने किया था। देखिए गुप्त वंश के चंद्रगुप्त द्वितीय ने रुद्रदेव तृतीय को पराजित करके शक वंश जो था इसका पतन कर दिया था। तो ये किसने किया था? चंद्रगुप्त द्वितीय ने किया था। और रुद्र सिंह तृतीय भारत में अंतिम, देखिए रुद्र सिंह तृतीय इनका नाम है और भारत में अंतिम शक शासक ये थे। तो हो सकता है नेक्स्ट क्वेश्चन इससे बन जाए। और इसकी जो हत्या है ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य ने की थी, सकारी की उपाधि उन्होंने धारण फिर की थी। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन बना है अखंड भारत की स्थापना किसने की थी? तो अखंड भारत की जो स्थापना की थी ये चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य भारत के इतिहास में प्रथम चक्रवर्ती सम्राट बने जिन्होंने अखंड भारत का निर्माण किया था। क्लियर है? तो आप ये याद रखिएगा। एक और चीज मैं क्लियर करवा दूं गाइस, कल के वीडियो में 1st shift का जो पेपर था उसमें हमने जल का जो पीएच मान होता है वो 4 बता दिया था। बाय मिस्टेक वो या तो कुछ जल्दबाजी में हो गया होगा या कुछ कैसे भी हुआ हो, गलती है, हम मान रहे हैं उस चीज को। तो हमने कमेंट में वो कमेंट पिन कर दिया है उस वीडियो में, तो आप वहां पर राइट आंसर उसका देख सकते हैं। उसके लिए आप सभी से हम माफी चाहेंगे। देखिए ये जो चीजें हैं ये अक्सर हो जाती है कभी कभार, बाकी आगे से इस चीज की हम सावधानी बरतेंगे, आगे से चीजें रीचेक करके ही आपको बताई जाएगी। क्लियर है? तो आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, सारी जो चीजें रहेगी वो आपको रीचेक करके आप बताई जाएगी। क्लियर है? तो सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य भारत के इतिहास में प्रथम चक्रवर्ती सम्राट बने जिन्होंने अखंड भारत का निर्माण किया और चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के संस्थापक थे। इन्होंने जो गाइस नंद वंश के जो शक्तिशाली मगध सम्राट था धनानंद, इसको हराया था। तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में आप याद रखिएगा। और ये क्वेश्चंस ऐसे क्वेश्चंस है जो डायरेक्टली सीधे सीधे बच्चों के द्वारा भेजे गए हैं, है ना। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा, सारे क्वेश्चंस वही है। और जिन लोगों ने एग्जाम दिया था वो भी कमेंट में कमेंट करके बता दीजिएगा क्वेश्चंस आए हैं नहीं आए। और आगे भी आपकी हेल्प हमें लगेंगी, आप वीडियो को देखते रहिएगा, जहां पर हेल्प चाहिए होगी वहां पर हम आपको बता देंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, देखिए 2023 में मध्य प्रदेश के 32 जिलों में कुछ हुआ था, इस तरह से क्वेश्चन था। अब ये क्वेश्चंस आप बताइए कमेंट में कमेंट करके कि पूरा क्वेश्चन ये क्या पूछा गया था। क्लियर है। बाकी जहां तक हमने थोड़ी सी रिसर्च की इसके बारे में, हम ई बुक में भी हमने थोड़ा बहुत डाला है इसके बारे में, तो हमने वहीं से थोड़ी सी रिसर्च की तो हमें पता चला है कि 2023 में गाइस मध्य प्रदेश के 32 जिलों में कुछ इस तरह की एक्टिविटीज हुई थी। क्या हुआ था? चिकित्सा संपर्क यात्रा निकाली गई थी। देखिए मध्य प्रदेश शासकीय और स्वशासी चिकित्सा महासंघ जो है इसके अस्पताल और स्वास्थ्य सुविधाओं की बदहाली के खिलाफ चिकित्सा संपर्क यात्रा निकाली गई थी। क्लियर है। तो ग्वालियर से शुरू हुई थी ये यात्रा और 32 जिलों से होकर 7 फरवरी को भोपाल पहुंची थी। क्लियर है। तो ये इससे रिलेटेड है, यही क्वेश्चन I think मेरे हिसाब से हो सकता है कि यही पूछा गया होगा। अगर ये नहीं था तो आप हमें कमेंट में कमेंट करके बताइएगा कि क्वेश्चंस क्या था, क्योंकि हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इसके अलावा और कोई क्वेश्चंस हमारे दिमाग में तो नहीं आया है। क्लियर है। और चिकित्सा महासंघ ने मांगों का समाधान नहीं होने पर फरवरी माह के प्रथम सप्ताह में काम बंद कर आंदोलन की चेतावनी दी थी, तो वही बेसिकली ये 32 जिलों में किया गया था। क्लियर है। अगला क्वेश्चन बना है, नाबार्ड किस पंचवर्षीय योजना में शामिल हुआ था? देखिए इससे पहले एक और क्वेश्चन आपका बना था कल वाली शिफ्ट में पंचवर्षीय योजना से कि उसमें किस चीज को शामिल किया गया था, इस तरह से क्वेश्चन सेम रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। और पंचवर्षीय योजना वाला पूरा वीडियो हम सेपरेट आपको दे चुके हैं, वहां से हर दिन आप क्वेश्चंस आपके पूछे जाएंगे, उसको आप जरूर से देख लीजिएगा। देखिए छठवीं पंचवर्षीय योजना नाबार्ड जो शामिल किया गया था ये छठवीं पंचवर्षीय योजना में आया था। नाबार्ड का पूर्ण नाम क्या है? तो राष्ट्रीय कृषि और विकास ग्रामीण विकास बैंक इसको बोलते हैं नाबार्ड को। इसका मुख्यालय मुंबई में है और इसकी स्थापना बी शिवरामन समिति की सिफारिश पर 12 जुलाई 1982 को की गई थी। और इसकी स्थापना जो है छठवीं पंचवर्षीय योजना 1980 से 85 के दौरान हुई थी। तो याद रखिएगा, अगर आपको डेट भी पूछे जाए तो ये भी ऑप्शन भी बता दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है, उदयगिरी में वराह मंदिर किस गुफा नंबर में देखने को मिलता है? तो उदयगिरी में वराह मंदिर जो देखने को मिलता है ये गुफा नंबर 5 में देखने को मिलता है। याद रखिएगा गुफा नंबर 5 में देखने को मिलता है। उदयगिरी में वराह की जो मूर्ति देखने को मिलती है ये गुफा नंबर 5 में देखने को मिलती है। तो देखिए यहाँ पर डिटेल भी हमने डाली है। उदयगिरी कहाँ पर है? तो विदिशा में है। उदयगिरी की गुफा 5 नंबर जो गुफा है भगवान विष्णु के वराह अवतार की करीब 12 फीट ऊंची प्रतिमा अपने आप में एक भव्य और अनूठी है यहाँ पर। तो इसका आप याद रखिएगा कितने फीट ऊंची है, क्योंकि क्वेश्चंस पैटर्न पर पहले पूछे भी जा चुके हैं और यहाँ से क्वेश्चंस ऑलरेडी बने हुए हैं। क्लियर है। तो विष्णु वराह अवतार की जो ये प्रतिमा है ये 12 फीट ऊंची प्रतिमा है जो कि 5 नंबर गुफा में देखने को मिली है उदयगिरी की। और नर वराह की यह प्रतिमा शिल्प, स्थापत्य, धर्म, संस्कृति और रचनात्मक की मिसाल है। क्लियर है। प्रतिमा का जो सिर है ये सुअर का है और जबकि शरीर मनुष्य की तरह दिखाई देता है। तो यही कारण है कि भगवान विष्णु के इस रूप को नर वराह कहा जाता है। क्लियर है। और उदयगिरी की 5वीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों से मध्य प्रदेश के विदिशा के पास में 22 रॉक कट गुफाएं देखने को मिलती है। और गुफा जो है एक उथली जगह की तरह लगती है और इसमें वराह अवतार के रूप में विष्णु का प्रसिद्ध पैनल देखने को मिलता है, भगवान विष्णु का। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, देखिए उदयगिरी की जो गुफाएं हैं इनमें कुल गुफाएं कितनी हैं ये भी आपसे पूछा जा सकता है। तो टोटल 20 गुफाएं इसमें हैं और गुफाओं की संख्या आप याद रखिएगा 1, 3, 4, 6 और 13। इसमें ज्यादा से ज्यादा मूर्तियां देखने को मिलती है और शिलालेख देखने को मिलते हैं। और गुफा नंबर जो 19 है ये सबसे बड़ी गुफा है, यहाँ पर गुफा क्रमांक 19 सबसे बड़ी है इन गुफाओं में, तो ये भी आप नोट डाउन करिएगा।
गुफाओं में चट्टानों को काटकर बनाई गई पानी की टंकियां, तो इन गुफाओं को, कुछ गुफाओं को काटकर पानी की टंकियां बना दी गई, तो कुछ के शीर्ष पर मंदिर और स्मारक भी बनाए गए हैं। क्लियर है। और गाइस हमारी पटवारी की टेस्ट सीरीज ऑलरेडी आपको बता चुके हैं, बट आप अगर चाह रहे हैं तो 149 में मिल रही है, अच्छे से आप तैयारी कर सकते हैं। पैटर्न सेम है, इसी तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बन रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनास नदी कहाँ पर है? ये क्वेश्चन पूछा गया है। बनास नदी ये राजस्थान में, अब इसका ऑप्शन हमें नहीं मिले, क्या ऑप्शन थे आप कमेंट करके बताइएगा। बाकी ये राजस्थान में है, हमने पूरी डिटेल आपको बताने की कोशिश की है। बनास नदी पूरी तरह से पश्चिम भारत के राजस्थान राज्य के भीतर स्थित है और ये चंबल की एक सहायक नदी है। हो सकता है यही पूछ लिया है कि किसकी सहायक नदी होगी, जो खुद यमुना की सहायक नदी है जो गंगा में विलीन होती है। क्लियर है। तो बनास की जो लंबाई है ये 512 किलोमीटर है और बनास नदी की उत्पत्ति बैरोन का मठ से हुई है। बात करें चंबल की, तो चंबल नदी की जो उत्पत्ति हुई है ये जानापाव पहाड़ी मऊ से हुई है और चंबल नदी इटावा के पास में यमुना नदी में जाकर मिलती है। अगला क्वेश्चन बना है आपसे, कप्तान रूप सिंह स्टेडियम में पहला वनडे क्रिकेट कब हुआ था? सेम क्वेश्चन रिपीट हुआ है कांस्टेबल का, एमपी कांस्टेबल में क्वेश्चन आपका पूछा गया था। कप्तान रूप सिंह स्टेडियम में पहला जो वनडे क्रिकेट हुआ था ये 22 जनवरी को हुआ था 1988 को। कप्तान रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर है? तो ग्वालियर में है और मध्य प्रदेश का एक क्रिकेट मैदान ये है। स्टेडियम जो है कप्तान रूप सिंह स्टेडियम, इसने 12 ओडीआई मैचों की मेजबानी की है। इसमें पहला जो ओडीआई हुआ था, पहला मैच हुआ था, ये 22 जनवरी 1988 को भारत और वेस्टइंडीज के बीच में खेला गया था। तो ये भी आप याद रखिएगा किस किस के बीच में खेला गया था। और इस मैदान में फ्लाइट्स देखिए, फ्लड लाइट्स और दिन रात में मैचों की मेजबानी की जाती है। और यह मूल रूप से महान भारतीय हॉकी खिलाड़ी थे रूप सिंह, इनके नाम पर हॉकी स्टेडियम ये था। क्लियर है। तो आप ये याद रखिएगा। और बेसिकली क्रिकेट जो है इस पर खेला जाता है और हॉकी के बेसिकली खिलाड़ी थे ये रूप सिंह, इनके नाम पर ये है। तो इसमें कई सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। और एमपी कांस्टेबल की एग्जाम है तो इसमें बैठक क्षमता वगैरह भी पूछी गई थी, जो कि आपको अच्छे से देख लेना है। स्टेडियम का पहला एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच की अगर हम बात करें, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच 1988 में आयोजित किया गया था और वेस्टइंडीज ने भारत को 73 रनों से इसमें हराया था और एक मैच जिसमें नरेंद्र हिरवानी ने अपना एक दिवसीय पदार्पण किया था। अगला क्वेश्चन पूछा गया है आपसे कि पशुपतिनाथ मंदिर जो कि मंदसौर में देखने को मिलता है आपको, इसमें शिव भगवान के कितने मुख है? क्लियर है। तो पशुपतिनाथ मंदिर मंदसौर में है, शिव भगवान के इसमें 8 मुख है, 8 मुखी शिव मंदिर है ये। तो पशुपतिनाथ मंदिर मध्य प्रदेश के मंदसौर में भगवान शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है और यह पशुपतिनाथ परंपरा से संबंधित है, जो शैव धर्म से के भीतर 6 प्रमुख परंपराओं में से एक है। क्लियर है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए यह शिवना नदी पर स्थित है और शिवना नदी के किनारे बेसिकली यह स्थित है, इतना आप याद रखिएगा। और 8 मुखी शिवलिंग के लिए बेसिकली ये जाना जाता है। शिलालेखों के आधार पर मंदिर की जो मूर्ति है ये 5वीं और 6वीं शताब्दी की है। कुछ लोग इस स्थल को दसपुर के नाम से भी जानते हैं। क्लियर है। ये अभिलेखों में इसके बारे में जिक्र होता है दसपुर के बारे में, तो आप देख लीजिएगा एक नजर। शिवना नदी के तट पर बेसिकली ये स्थित है। और इसमें एक और चीज आपको याद रखना है, यहाँ पर ये जो पशुपतिनाथ मंदिर है इसमें जो शिवलिंग की प्रतिमा है 8 मुखी, ये कितने फीट की ऊंचाई है, कितने फीट ऊंची है, ये भी हो सकता है पूछ लिया जाए तो 4.5 मीटर, मीटर में पूछा जाए, फुट में पूछा जाए तो 15 फीट, क्लियर है, लंबी है। क्लियर है। और ये 8 मुखी है शिव प्रतिमा पशुपतिनाथ मंदिर में, जिसे फिर से बनाया गया है। तो सारी डिटेल A to Z cover किए। अब यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, बड़े आराम से आप आसानी से बता देंगे।
अगला क्वेश्चन है बहुटी जलप्रपात कहाँ पर है? तो बहुटी जो जलप्रपात है ये रीवा में, एक नजर आपको जलप्रपात सभी को कवर कर लेना है। रीवा में है, मध्य प्रदेश के रीवा जिले में है, सेलर नदी पर स्थित है और मऊगंज की घाटी के किनारे से निकलकर बीहड़ नदी में मिलती है, जो यहाँ टमसा और टोंस नदी की एक सहायक नदी है। तो ये मऊगंज वही है गाइस जो कि मध्य प्रदेश का नया जिला है। कौन से नंबर का? 53वां, अभी बना नहीं है, बनने वाला है। तो 53वां जिला है जिसको रीवा से अलग करके बनाया जाएगा। तो इसके बारे में भी आप थोड़ा सा एक नजर देख लीजिएगा, हो सकता है क्वेश्चन आपके बन जाए। हमने स्पेशल इसके ऊपर वीडियो दे दिया है, उसको आप एक नजर देख लीजिएगा, क्योंकि करंट के क्वेश्चंस काफी ज्यादा अभी खजुराहो नृत्य महोत्सव पूछा है 2023 का, फरवरी में आयोजित हुआ है और मार्च में एग्जाम है, तो हो सकता है आपसे कुछ भी क्वेश्चंस बन जाए। लाडली बहना को भी आप एक नजर उठाकर देख लीजिएगा, हमने डिटेल के साथ में ई बुक में उसको कवर किया है। और गाइस ये जो रीवा का जो जलप्रपात है बहुटी जलप्रपात, इसकी जो ऊंचाई है 198 मीटर है, 650 फीट की ऊंचाई इसकी है, फीट में मीटर में दोनों में याद रखिएगा। इसे नॉक पॉइंट या फिर निक पॉइंट या केवल निक, इन तीनों नामों से इसको जाना जाता है बहुटी जलप्रपात को। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है आपसे, पंचमढ़ी कहाँ स्थित है? तो पंचमढ़ी जो है ये सतपुड़ा पर्वतमाला में स्थित है। पंचमढ़ी मध्य प्रदेश के हिल स्टेशनों में से एक है, जिसे सतपुड़ा की रानी के नाम से जाना जाता है। कहाँ पर है? होशंगाबाद जिले में सतपुड़ा पर्वतमाला में। और इसके कई प्रपातों में अप्सरा विहार और इसके शांत पुल के साथ और उड़ता हुआ single drop silver fall pass यहाँ पर है। बी फॉल जलप्रपात यहाँ पर है, उत्तर पश्चिम में एक दांतेदार चट्टान के ऊपर टकराता है ये। और सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान में तेंदुए और भारतीय बाइसन रहते हैं। तो याद रखिएगा सतपुड़ा टाइगर रिजर्व जो है ये भी आपका होशंगाबाद जिले में है, पंचमढ़ी भी होशंगाबाद जिले में है, क्लियर है। और प्राचीन पांडव की गुफाएं भी यहीं पर देखने को मिलती है। एक पहाड़ी पर बलुआ पत्थर से कटे हुए 5 आवासों का एक समूह है ये पांडव की गुफाएं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, मध्य प्रदेश सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम यानी MSME की स्थापना कब हुई थी? क्लियर है। तो इसकी स्थापना हुई थी 5 अप्रैल को 2016 में। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम MSME आर्थिक विकास के ईंधन के रूप में और समग्र विकास को बढ़ावा देने के लिए जाना जाता है। MSME को मजबूत करने के लिए सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम विभाग का गठन किया गया है। कब किया गया? 5 अप्रैल 2016 को। और सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम विभाग के गठन का लक्ष्य MSME के लिए ऐसी नीतियां बनाना जो इन्हें विकसित करने के साथ साथ सक्षम भी बनाए, तो इसलिए इसका गठन और विकसित स्थापना की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, संसद की संयुक्त बैठक भारत के राष्ट्रपति द्वारा किस अनुच्छेद के तहत बुलाई जाती है? तो संसद की संयुक्त बैठक भारत के राष्ट्रपति द्वारा जो अनुच्छेद के तहत बैठाई जाती है या बुलाई जाती है, आर्टिकल कौन सा है? तो आर्टिकल है 108 यानी 108 अनुच्छेद के तहत ये बुलाई जाती है। संसद की संयुक्त बैठक भारत के राष्ट्रपति द्वारा 108 अनुच्छेद के तहत बुलाई जाती है और इसकी जो अध्यक्षता है लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा या उनकी अनुपस्थिति में लोकसभा के उपाध्यक्ष द्वारा या फिर उनकी भी उपस्थिति में अनुपस्थिति में राज्यसभा के उपसभापति द्वारा की जाती है। तो या तो लोकसभा के अध्यक्ष करेंगे, वो अनुपस्थित होंगे तो उपाध्यक्ष, और वो भी अनुपस्थित होंगे तो फिर राज्यसभा के उपसभापति द्वारा इसकी क्या की जाती है, अध्यक्षता की जाती है। राज्यसभा का सभापति जो होता है भारत का उपराष्ट्रपति होता है और इस संयुक्त सत्र की अध्यक्षता वो नहीं कर सकते हैं। क्लियर है। और यदि उपरोक्त अधिकारियों में से कोई उपस्थित नहीं है तो संसद का कोई अन्य सदस्य दोनों सदनों की सहमति से अध्यक्षता कर सकता है। बट भारत के जो उपराष्ट्रपति होते हैं यानी राज्यसभा के उपसभापति, माफ कीजिएगा राज्यसभा के सभापति, वो इसकी अध्यक्षता नहीं कर सकते, राज्यसभा के उपसभापति कर सकते हैं। क्लियर है। अब हम और थोड़ी सी देख लेते हैं। भारतीय संसद की संयुक्त बैठक में केवल 3 विधेयकों के लिए बुलाई जाती है। कौन कौन से बुलाया गया है? दहेज निषेध विधेयक जो कि 1961 में है ना, बैंकिंग सेवा आयोग निरसन जिसको बोला ये विधेयक है 1978, और आतंकवाद निरोध विधेयक, तो ये है देखिए आतंकवाद निरोधक विधेयक जो है ये 2002। तो ये 3-4 चीजें आप याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपके डेफिनेटली बनने वाले हैं। अगला क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध कब हुआ था? अब या तो ये पूछा हो आपसे कि प्लासी का युद्ध कब हुआ था, किसके बीच में हुआ था, है ना, क्वेश्चंस कुछ भी हो और सारी डिटेल यहाँ पर आपको पता होनी चाहिए। प्लासी का जो युद्ध है ये 23 जून को हुआ था 1757 को, और पूरा क्वेश्चन क्या था ये आप हमें कमेंट में कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। तो प्लासी का युद्ध 23 जून 1757 को लड़ा गया था और ये ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच में लड़ा गया था। अंग्रेजों ने लड़ाई जीत ली और भारत में अंग्रेजों के लिए निर्णायक लड़ाई साबित हुई थी। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है आपका, सतकंडा महल कहाँ स्थित है? तो सतकंडा जो महल है ये दतिया में है। ये कांस्टेबल के एग्जाम में आपका क्वेश्चन एज it is पूछा गया था। यहाँ से देखिए मैं बताता हूँ आपको डिटेल में क्या पूछा गया था। क्लियर है। तो ये बेसिकली याद रखिएगा, सतकंडा महल दतिया में है। इसे बुंदेलखंड के शासक महाराज वीर सिंह देव बुंदेला ने, देखिए वीर सिंह ने मुगल शासक जहांगीर के स्वागत के लिए इंडो इस्लामिक शैली के लिए में बनवाया था। और ये जो महल है दतिया का महल, जिसको सतकंडा महल बोला जाता है, 7 मंजिला वास्तुकला है जिसमें 2 मंजिलें तहखाने में स्थित है। क्लियर है। ये पूरी जो इमारत है ये 7 मंजिला इमारत बिना किसी धातु या लकड़ी के सहारे खड़ी हुई है। क्लियर है। तो क्वेश्चन आपके कांस्टेबल के एग्जाम में यही पूछा गया था कि जो सतकंडा महल है ये कितना मंजिला इमारत है, तो 7 मंजिला इमारत है ये आपका बना था। क्लियर है। और ये लकड़ी या लोहे के उपयोग के बिना केवल पत्थर और ईंटों से बना हुआ है, यानी लकड़ी और लोहे का इस्तेमाल इसमें नहीं किया गया है। दतिया महल भारत में इंडो इस्लामिक स्थापत्य के महान उदाहरणों में से एक है। राजपूताना और मुगल शैलियों का मिश्रण इसे शानदार रूप देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है, मध्य प्रदेश का लिंगानुपात कितना है? तो मध्य प्रदेश का जो लिंगानुपात है 931 है। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश का जो लिंगानुपात है प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या 931 है, आप याद रखिएगा। और मध्य प्रदेश का जो लिंगानुपात है आपको बता ही दिया है, और 2011 की जनगणना के अनुसार ये 931 है। अगर आपसे 2001 की जनगणना के अनुसार आंकड़ा पूछा जाए तो 919 पहले था। अगर बात की जाए कि मध्य प्रदेश में सबसे अधिक जो लिंगानुपात है किस जिले का है, बालाघाट जो है प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है, जहां प्रति हजार पुरुषों पर 100, देखिए प्रति हजार यानी 1000 पुरुषों पर 1021 महिलाएं हैं। इसके साथ ही भिंड जो जिला है यहाँ का लिंगानुपात सबसे कम है, यहाँ पर 1000 पुरुषों पर, देखिए 1000 पुरुषों पर 837 महिलाएं यहाँ पर हैं। क्लियर है। अब कल वाली शिफ्ट में आपसे क्वेश्चंस बना था कि साक्षरता दर, मध्य प्रदेश की साक्षरता दर कितनी है। क्लियर है। आज आपसे लिंगानुपात वाला बन गया है, कल आपसे घनत्व वाला पूछा जाएगा, इसलिए हम पहले ही रिकॉल करवा दें। 2011 के जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश राज्य का जनसंख्या घनत्व 236 है। क्लियर है। 2001 का अगर आपसे पूछा जाए तो 196 ये था। और राज्य का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला भोपाल है, जहाँ का 855 है घनत्व, और न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला डिंडोरी है, जहाँ का 94 ओनली है। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, आइए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज्यादा पतली रेत कौन से टापू में रहती है? तो सबसे ज्यादा जो पतली रेत रहती है, इस तरह से क्वेश्चन था। एग्जैक्ट पैटर्न आपका इसका नहीं मिला है हमें कि क्या क्वेश्चन था, एग्जैक्ट पैटर्न था। क्लियर है। अब इसमें यहाँ पर थोड़ा सा हो सकता है कि पैटर्न इसका चेंज हो। क्लियर है। तो आप हमें कमेंट में बताइएगा कि क्या एग्जैक्ट क्वेश्चन पूछा गया था। बाकी हमें जो मिला है हमने एग्जैक्ट आपको बताने की कोशिश की है। सबसे ज्यादा पतली रेत कौन से टापू में रहती है, और उन्होंने बताया हनुमंतिया आपका राइट आंसर था। हमें ऑप्शंस भी नहीं बताए बट उन्होंने बताया इसलिए बता रहे हैं, अगर कोई और भी आंसर इसका हो सकता है।
हम श्योर नहीं है 100% कि इसका यही आंसर होगा, क्योंकि क्वेश्चन अगर हम सही मिल पाता हमें तो हम बिल्कुल उसका राइट आंसर भी आपको बता पाते हैं। क्लियर है? तो देखिए इंदिरा हनुमंतिया के बारे में थोड़ी सी चीजें कवर करवा दें। यहाँ पर बेसिकली जल महोत्सव का आयोजन किया जाता है और पहली बार जो जल महोत्सव आयोजित हुआ था ये 12 जनवरी से 21 फरवरी, माफ कीजिएगा 12 फरवरी से 21 फरवरी 2016 को जल महोत्सव जो आयोजित हुआ था, ये पहली बार इसका आयोजन हनुमंतिया में किया गया था। तो ये स्टैटिक वाला क्वेश्चन अब बन चुका है, आपसे हो सकता है पूछ लिया जाए। इंदिरा सागर बांध के निर्माण से उत्पन्न हुई मेड़ के कारण एक विशाल झील का जन्म यहाँ पर हुआ है हनुमंतिया में, और मध्य प्रदेश का सिंगापुर बेसिकली इसको बोला जाता है। इस झील के पर्यटन के रूप में महत्ता को जानते हुए मध्य प्रदेश जो पर्यटन विभाग है इसने इस स्थान को एक उत्तम पर्यटकीय स्थान के रूप में विकसित करने का निर्णय लिया है। और ये टापू है एक तरह से, यहाँ पर एक सैलानी रिसोर्ट भी आपको देखने को मिलता है खंडवा में। यहाँ से क्वेश्चन आपका पूछा गया था कांस्टेबल ने। क्लियर है? तो इस टापू पर आवास, भोजन और नौका विहार, क्रूज राइड की सुविधा देखने को मिलती है। वर्तमान में टापू पर मध्य प्रदेश पर्यटन विकास निगम का एक होटल भी है, हनुमंतिया टूरिस्ट कॉम्प्लेक्स जिसको बोला जाता है। और कई सारे पशु पक्षी यहाँ पर देखे जा सकते हैं। तो कई सारे लोग जो की चीजें होती है यहाँ पर पर्यटन स्थल है बेसिकली, और जल महोत्सव के लिए सबसे ज्यादा बेसिकली ये जाना जाता है। तो आप इतना याद रखिएगा। बाकी अगर क्वेश्चंस आगे बनेंगे तो और हम आपको पूरी डिटेल के साथ कवर करवा देंगे। अगला क्वेश्चन है, भारतनाट्यम किस राज्य का प्रसिद्ध नृत्य है? तो ये तमिलनाडु का है। तमिलनाडु का प्रसिद्ध नृत्य है भारतनाट्यम। भारतनाट्यम सबसे पुराना भारतीय शास्त्रीय नृत्य है। इसकी उत्पत्ति जो हुई है सैकड़ों साल पहले तमिलनाडु राज्य में हुई थी और यह नृत्य रूप दक्षिण भारत के धार्मिक विषयों और आध्यात्मिक विचारों को व्यक्त करता है। संगीत नाटक अकादमी की बात करें तो वर्तमान में इसने 8 भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैलियों को शास्त्रीय दर्जा प्रदान किया गया है। तो ये डेटा आप याद रखिएगा, 8 शास्त्रीय नृत्य है जिनको शास्त्रीय नृत्य का दर्जा प्रदान किया है संगीत नाटक अकादमी के द्वारा। इसके अलावा गाइस और भी क्वेश्चंस बने हैं आपके, संविधान से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा गया है, सतपुड़ा पर्वत से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए, ये क्वेश्चंस हमें पूरे नहीं मिले हैं। सामाजिक अर्थव्यवस्था से क्वेश्चंस आपको बनाए हैं, विक्रमादित्य से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो बाकी दो ही क्वेश्चंस बचे और सारे क्वेश्चंस हमने एग्जैक्ट कवर करवा दिए हैं। अब ये क्या आता है, अगर इनका भी आपको पता है तो आप हमें कमेंट में जरूर से कमेंट करके बताइएगा। हम थोड़ी सी अपडेट आपको दे दें, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन है। देखिए पटवारी की हमारी स्पेशल टेस्ट सीरीज है जिसपे काफी कम प्राइस कर दी गई है, इसकी स्पेशल ऑफर चल रहा है। जेल प्रहरी, forest guard, MP sub inspector, इसके अलावा एमपीपीएससी, और ये हमारी ई बुक है 2023 की एमपी करंट अफेयर की, ये 2022 की है। MP जीके की टेस्ट सीरीज है और MP जीके का वीडियो कोर्स है। इन सभी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डलिए, आप डेमो जरूर से चेकआउट करिए एक बार, एटलीस्ट डेमो फ्री है, किसी का भी चार्ज नहीं लगेगा डेमो चेक करने का। तो डेमो चेक करके एक टेस्ट आप जरूर से दें ताकि आपको पता चल जाए, एग्जैक्ट पैटर्न पता चले उसके बारे में। तो आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा, वहां पर सारी डिटेल इनके बारे में मिल जाएगी। आइए कंटिन्यू करते हैं। अब हम साइंस को कवर करते हैं, साइंस का एनालिसिस कवर करवाते हैं। साइंस के और सभी सब्जेक्ट के हमें सभी क्वेश्चन मिल चुके हैं। क्लियर है? पहला क्वेश्चन बना है साइंस का, बॉक्साइट किसका अयस्क है? बॉक्साइट जो है ये एल्यूमिनियम का अयस्क है, याद रखिएगा बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। और बॉक्साइट चट्टान काफी हद तक देखिए हाइड्रस एल्यूमिनियम ऑक्साइड के मिश्रण से बनी होती है। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का एक प्रमुख अयस्क है, ये आप याद रखिएगा क्योंकि काफी ज्यादा क्वेश्चन ये ऑलरेडी बना हुआ है, I think आप सभी लोगों को ये पता होगा। क्लियर है? अगला क्वेश्चन बना है, दोलन किस प्रकार की गति करता है? दोलन किस प्रकार गति करता है? तो ये रैखिक गति करता है, रैखिक गति लाइनर मोशन इसको बोला जाता है। एक सीधी रेखा में एक आयामी गति एक एथलीट की तरह एक सीधी पटरी पर होती है, तो इसको रैखिक गति बोला जाता है जो कि दोलन करता है। तो एक प्रकार की दोलन गति जिसे सरल हार्मोनिक गति के रूप में जाना जाता है, एक त्वरण पर सीधी रेखा के साथ चलने वाले एक कण के रूप में परिभाषित ये किया जा सकता है जो लाइन पर निश्चित बिंदु से दूरी के विपरीत अनुपातिक है। क्लियर है?
नेक्स्ट क्वेश्चन बना है नाभिकीय विघटन से क्वेश्चन आपका पूछा गया है। इसके अलावा पादप से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके पूछे, जंतु और पादप से रिलेटेड। नाइट्रोजन स्तरीकरण से क्वेश्चन आपका पूछा गया है। देखिए अपरोहन जिसको बोला जाता है स्तरीकरण, अपरोहन, स्तरीकरण, जीवाणु उर्वरक, इनके द्वारा नाइट्रोजन स्तरीकरण किया जाता है, आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है परमाणु सिंबल क्या होता है, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो रासायनिक तत्वों के नामों के संक्षिप्त रूपों को रासायनिक प्रतीक कहा जाता है, इनको बेसिकली सिंबल ही बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है जीवाणु जो पौधों की जड़ में रहता है तो ये राइजोबियम होता है, जो कि पौधों की जड़ों में रहता है। और खासकर ये फलीदार जो पेड़ होते हैं, फलीदार पौधे जिसमें हम दलहनी फल पौधे जिनको बोल सकते हैं, तो उनके जो जड़ होती है बेसिकली वहां पर ये पाए जाते हैं। तो वहां जीवाणु जो फलीदार पौधों की जड़ पिंडों में सहजीवी रूप से रहता है और वायुमंडलीय नाइट्रोजन का स्तरीकरण करता है। यही क्वेश्चन है आपका नाइट्रोजन का स्तरीकरण वाला, तो ये कौन सा है, ये राइजोबियम होता है। अगला क्वेश्चन बना है विटामिन डी किससे प्राप्त होती है, तो विटामिन डी जो होती है ये अंडे का पीला भाग, मछली के तेल, विटामिन डी युक्त दूध और मक्खन इसका मुख्य स्रोत है। सबसे मुख्य स्रोत इसका होता है धूप सेकना, यानी जो धूप होती है उससे भी ये प्राप्त होती है, सूर्य के प्रकाश से। क्लियर है? तो यही आपको ऑप्शन में दे रखा था, धूप सेकने से, प्रकाश रोशनी से, सूर्य की किरण से, कैसा भी आप बोल लीजिएगा, जो भी आपको ऑप्शन में मिला हो। विटामिन डी के मुख्य स्रोत यही है, इसके अलावा मुख्य स्रोत धूप सेकना इसका है। अगला क्वेश्चन है गाइस, सूर्य की किरण से कौन सा विटामिन होता है। अब देखिए दो तरह के क्वेश्चन हमें अलग अलग बच्चों ने सेंड किए हैं, दोनों हम आपको बता रहे हैं कौन सा पैटर्न था हमें नहीं पता है, बट दोनों की चीजें हम आपको बता रहे हैं। सूर्य की किरण से जो विटामिन मिलता है ये विटामिन डी प्राप्त होता है। अगला क्वेश्चन है विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है, तो रेटिनॉल होता है। और ये जो विटामिन होता है विटामिन ए, ये वसा में घुलनशील होता है। और विटामिन का मुख्य स्रोत क्या है विटामिन ए का, तो बीटा कैरोटीन होता है। अगला क्वेश्चन है एंटीबॉडी का निर्माण कौन करता है, तो प्रतिरक्षा प्रणाली की मेमोरी सेल्स जो होती है ये एंटीबॉडी का निर्माण करती है। एंटीबॉडी हमारे शरीर में, एंटीबॉडी जो होती है हमारे शरीर में खास करके सफेद रक्त कोशिका यानी व्हाइट ब्लड सेल्स जिनको WBC बोला जाता है, तो व्हाइट ब्लड सेल्स सफेद रक्त कोशिकाओं से जुड़ी होती है जिसे बी टाइप कोशिका बोला जाता है। एंटीबॉडी का निर्माण प्रतिरक्षा प्रणाली की मेमोरी सेल्स करती है और ये मेमोरी सेल्स एंटीजन की पहचान को याद भी रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाए कोशिका का रसोई घर कौन सा है, तो कोशिका का आप सभी को बताइए रसोई घर जो होता है हरित लवक होता है, हरित लवक को कोशिका का रसोई घर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बना है आपसे कि मेहंदी में कौन सा तत्व होने के कारण लाल हो जाती है, तो इसमें टेनिन होता है मेहंदी में, जिसके कारण यह लाल हो जाती है। मेहंदी में टेनिन नामक यौगिक पाया जाता है जो कि प्रोटीन से अभिक्रिया के फलस्वरूप लाल रंग उत्पन्न करता है, यानी कि त्वचा, नाखून और बालों में पाए जाने वाला जो केराटिन होता है उससे अभिक्रिया करता है ये टेनिन, और उसके फलस्वरूप ये लाल रंग उत्पन्न करता है। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है पर्यावरण में, देखिए पर्यावरण संबंधित क्वेश्चन बने हैं आपके काफी ज्यादा, तो उसमें संदूषण से भी रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था। इसके अलावा प्रतिरोध से भी क्वेश्चन आपके साइंस में पूछे गए हैं। तो गाइस साइंस में भी आपको पूरा एनालिसिस कोशिश करने की कोशिश की, देखिए यहाँ पर बताने की कोशिश की कहाँ कहाँ से आपके क्वेश्चंस आए, और काफी हद तक हमने आपको पूरा एग्जैक्ट बताया है कि कहाँ कहाँ विद आंसर बताया कि कैसे कैसे क्वेश्चंस आपके बने हैं। अब हम बात करते हैं और कंप्यूटर को कवर करते हैं। देखिए कंप्यूटर में भी काफी अच्छे क्वेश्चंस देखने को मिले हैं। कंप्यूटर की पीडीओ से 2 से 3 क्वेश्चंस बने हैं, इनपुट आउटपुट से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस बने हैं आपके मेमोरी से रिलेटेड। इसके अलावा पावर पॉइंट से क्वेश्चंस बने हैं कंप्यूटर की भाषा से, जिसको जावा, C++ इस तरह से भी क्वेश्चंस आपके काफी ज्यादा 4-5 क्वेश्चंस बने हैं। MS Excel से क्वेश्चंस बने हैं, सॉफ्टवेयर से क्वेश्चंस आपके बने हैं, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल से क्वेश्चंस बने, साइबर सिक्योरिटी से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्लोज, देखिए कोई प्रोग्राम जब कंप्यूटर में ओपन रहता है तो उसको क्लोज करने के लिए क्या शॉर्टकट की होती है, तो इसके लिए Alt F4 होता है। सक्रिय आइटम बंद करें या सक्रिय प्रोग्राम से बाहर निकलने के लिए बेसिकली ये टाइप किया जाता है, शॉर्टकट की ये होती है। तो ये क्वेश्चन आपका बना था। फास्टेस्ट मेमोरी कौन सी होती है? तो ये कैच मेमोरी होती है, याद रखिएगा। इसके अलावा HTML का पूरा नाम आपसे पूछा गया, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज ये होती है HTML, clear है। कैच मेमोरी से क्वेश्चंस बना है आपका, ऑपरेटिंग सिस्टम से क्वेश्चंस पूछे गए, सर्च इंजन, वेब ब्राउजर से भी क्वेश्चंस बने हैं। तो ये पूरा कंप्यूटर का था, किन किन टॉपिक से आ रहे क्वेश्चंस आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर कुछ सेलेक्टेड ही टॉपिक्स है कंप्यूटर में, आप सभी को बताइए, और लगातार इनसे ही आपके क्वेश्चंस बनने वाले हैं। क्लियर है। अब हम बात करते हैं हिंदी की। देखिए हिंदी में भी काफी इजी पैटर्न आपका आ रहा है, इतना ज्यादा ये नहीं है, बड़ी आसानी से आप हिंदी को कवर कर सकते हैं। तत्पुरुष समास इसमें पहला क्वेश्चन आपका बना है, तत्पुरुष समास से कारक से 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं, द्वंद्व समास से क्वेश्चन बने, निसर्ग संधि से क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं, तद्भव और तत्सम दोनों से आपके क्वेश्चन बने हैं। इसके अलावा वर्तनी का शुद्धकरण से भी क्वेश्चन बने हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग से भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। शुद्ध अशुद्ध वाक्य यानी शुद्ध वाक्य अशुद्ध वाक्य की पहचान करना, या शुद्ध करना अशुद्ध करना, इस तरह से भी क्वेश्चन आपके बने हैं। विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। अलंकार से आपके क्वेश्चन बने हैं। देखिए एक अलंकार हम आपको बता देते हैं क्या क्वेश्चन बना था। क्वेश्चन बना था आपका कि महाराणा प्रताप वाला जो चेतक वाला घोड़ा जो नदी के उस पार, उस टाइप का हमें कुछ याद नहीं आ रहा है, थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है, बट काफी ज्यादा आपने 9th 10th में I think याद किया होगा इस अलंकार में, इस लाइन को, महाराणा प्रताप वाला जो चेतक वाला घोड़ा होता है वो नदी के उस पार। क्लियर है, I think आप रिकॉल कर पा रहे होंगे। तो अतिशयोक्ति अलंकार इसमें है, हम इतना और आपको बता रहे हैं। तो I think आपने कवर कर लिया होगा, और जिन लोगों को पता है वो कमेंट में भी एक बार टाइप कर दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रस से पूछा गया है आपका, छंद से भी क्वेश्चन बना है, उपसर्ग से क्वेश्चन बने हैं, प्रत्यय से भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं। इसके अलावा मुहावरे से भी क्वेश्चन आपके बने हैं। तो ये पूरा हिंदी का निचोड़ है जो कि हमने आपको बताया है, यहीं से क्वेश्चन एग्जैक्ट पूछे गए हैं और आप जिन लोगों ने एग्जाम दिया था उनसे आप एक बार जरूर से मिला लें इन क्वेश्चन को, 110% ये क्वेश्चन रियल है। क्लियर है। आइए अब हम आगे बढ़ते हैं और मैनेजमेंट की बात करते हैं, प्रबंधन की। देखिए प्रबंधन काफी ज्यादा जो कि रोल प्ले करता है आपके एग्जाम में, क्योंकि नया टॉपिक है और पहली बार I think आप सभी ने पढ़ा होगा। तो मैनेजमेंट में पहला क्वेश्चन आपका बना है डिमांड मार्केटिंग से रिलेटेड। ग्रामीण अर्थव्यवस्था से 3 से 4 क्वेश्चंस बने। कुछ लोग बता रहे थे कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था और पंचायती राज तो हटा दिया, फिर यहाँ से क्यों क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो गाइस इसमें भी कुछ टॉपिक्स है मैनेजमेंट में इनके, और कुछ टॉपिक आपके जीके में भी है। जीके वाला पंचायती राज वाला जो पोर्शन होता है उसमें भी जीके का पोर्शन आता है, उसमें उससे भी कुछ कुछ क्वेश्चन आते हैं। तो उसलिए यहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं आपके, क्योंकि इनके ही टॉपिक्स ये हैं। पैटर्न से क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके, मार्केटिंग और सेलिंग से क्वेश्चंस बने, बजटिंग से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। ये सभी टॉपिक है मैनेजमेंट के, आप अच्छे से इनको एक बार रिकॉल कर लीजिएगा, सारी चीजें रिवीजन कर लीजिएगा इनका अच्छे से। और कैपिटल बजट, जीरो बजट, यहाँ से क्वेश्चंस बनाए हैं। नियोजन से क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं, यहाँ पर संगठन से क्वेश्चंस बनाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनाए कौन सा प्रबंध की विशेषता नहीं है, इस तरह से भी क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो बाकी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है सारे मैनेजमेंट में, बाकी आप अच्छे से कवर कर सकते हैं। क्लियर है। अब हम बात करते हैं इंग्लिश की। इंग्लिश में गाइस एरर से क्वेश्चंस बने हैं, ग्रामेटिकल मिस्टेक से क्वेश्चंस बने हैं, सेंटेंस से, देखिए सेंटेंस होता है उनको क्रम से जमाना होता है, A B C D इस तरह से, तो उनको आगे पीछे करके जमाना होता है, ऊपर नीचे करके सेंटेंस होते हैं। I think आप समझ पा रहे होंगे। उस तरह से क्वेश्चंस बने, वोकैबुलरी से क्वेश्चंस बने, एंटोनियम और सिनोनियम से भी क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। इसके अलावा डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, डायरेक्ट इनडायरेक्ट से क्वेश्चंस बने, नरेशन से क्वेश्चंस बने, आइटम से क्वेश्चंस बने हैं। तो ये कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन से टॉपिक्स है जहां से आपके इंग्लिश में क्वेश्चंस पूछे गए हैं। हो सकता है और टॉपिक से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, बट यहाँ पर हमें जितना बताया है उतना ही हम आपको बता रहे हैं। क्लियर है। आइए और आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं मैथ्स की। इसमें स्पेलिंग थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, माफी चाहेंगे उसके लिए, मैथ्स आप सही कर लीजिएगा इसको। क्लियर है।
तो मैथ्स में हम बात करें तो पहला जो सबसे पहले हम बात करते हैं त्रिकोणमिति की। त्रिकोणमिति से यहाँ से क्वेश्चंस आपके बने हैं मैथ्स में। इसके अलावा समय कार्य से क्वेश्चंस 3 से 4 नंबर के क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। आयु से क्वेश्चंस बने हैं आपके, परसेंटेज से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, प्रॉफिट लॉस से क्वेश्चंस आपके बने हैं, क्लियर है। इसके अलावा DI से भी क्वेश्चंस इस बार आपके देखने को मिले हैं। स्पीड एंड डिस्टेंस से क्वेश्चंस बने हैं आपके, क्षेत्रमिति से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, क्रम से और संचय से क्वेश्चंस बने हैं, SICI से भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ऊंचाई और दूरी से ये कोण वाले जो क्वेश्चंस होते हैं, कोण वाले, वो वाले क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिले। इसके अलावा प्रायिकता से क्वेश्चंस आपके बने हैं, औसत से क्वेश्चंस बने हैं, पाई चार्ट से 4 से 5 नंबर के क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। एडवांस मैथ्स भी आपका आया था, क्लियर है, एडवांस मैथ्स से भी क्वेश्चंस बने हैं। माध्य माध्यिका बहुलक से क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं, अनुपात समानुपात से क्वेश्चंस बने हैं और ग्राफ से भी आपके क्वेश्चंस बने हैं। तो I think आपको मैथ्स का भी पूरा का पूरा पता चल चुका है किन किन टॉपिक से आ रहे हैं। अब क्वेश्चंस मिलना तो बहुत बड़ी बात होती है मैथ्स रीजनिंग और बड़े बड़े जो ये होते हैं इनमें, क्लियर है। हमें टॉपिक पता चले वही बहुत बड़ी बात होती है। तो यहाँ पर पूरे टॉपिक आप पता चल चुके हैं आपको, क्लियर है। और जो गाइस पैटर्न आ रहा है मैथ्स का वो क्या आ रहा है, वो आबकारी में क्वेश्चन पूछ गए हैं। इसके अलावा कांस्टेबल में ये जो सेम पैटर्न है इनके हिसाब से ही क्वेश्चन आ रहे हैं, कुछ नए पैटर्न पे क्वेश्चन नहीं आ रहे, बस इन टॉपिक को आप अच्छे से कवर कर लीजिएगा। जो लेटेस्ट पैटर्न है व्यापम यानी ESB का, उसको आप एक बार अच्छे से लगा लीजिएगा। अब हम बात करते हैं रीजनिंग की। तो गाइस रीजनिंग में पहला क्वेश्चन पूछा गया आपका पजल से रिलेटेड। अब पजल से हो सकता है 2 से 3 नंबर के क्वेश्चन आपके पूछे गए होंगे, क्लियर है। सिटिंग अरेंजमेंट से क्वेश्चंस आपके बने हैं, दिशा निर्देशन से क्वेश्चंस बने हैं, नंबर सीरीज से आपके क्वेश्चंस बने हैं, कथन निष्कर्ष से 2 से 3 क्वेश्चंस पूछे गए हैं, दिशा दूरी से 2 से 3 क्वेश्चंस पूछे, वेन डायग्राम से 2 से 3 क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपके, मिरर इमेज से क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं, आकृति से क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके, कोडिंग डिकोडिंग से क्वेश्चंस बने हैं और ब्लड रिलेशन से रिलेटेड भी क्वेश्चंस आपके पूछे गए हैं। तो ये पूरा रीजनिंग का आपको निचोड़ बता दिया कहां कहां से आपके क्वेश्चंस आ रहे हैं। पूरे के पूरे 8 सब्जेक्ट के सभी क्वेश्चन हमने आपको कवर करवाए हैं, जो कि आपके लिए सबसे बड़ी बात है, क्योंकि इतना पता चलना आपके लिए काफी ज्यादा उसको बोल सकते हैं अपन प्लस पॉइंट, क्योंकि आप समय रहते उसको कवर कर पाएंगे, क्लियर है। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, क्योंकि गाइस आपको पता होना चाहिए काफी ज्यादा मेहनत लगती है इस तरह के वीडियोस को विद आंसर लेने लेके आने की, क्योंकि क्वेश्चन तो हर कोई बता पाता है, बट आंसर को भी साथ में लाकर आपको जल्दी से जल्दी वीडियो प्रोवाइड करना, क्लियर है। तो इसमें काफी ज्यादा मेहनत होती है, तो आप उस चीज को समझे और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले और अच्छे से अच्छी कंटेंट आपके लिए हम लाने की कोशिश करें। कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हम दे दें हमारी पटवारी की टेस्ट सीरीज जेल पर आ रही, जो कि ऑलरेडी हम आपको बता चुके हैं, सारी चीजें I think आपको पता है इनके बारे में। तो इन सभी के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप एक बार डेमो जरूर चेकआउट करिएगा और डेमो चेकआउट करेंगे तो आपको काफी ज्यादा हेल्प वहां पर मिल जाएगी। PDF के लिए क्या करना है, आपको टेलीग्राम को ज्वाइन करना है जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में डालिए, इस वाली प्रोसेस को फॉलो करिएगा तो आपको PDF मिल जाएगी। एक बार और हम आपको बता दें, आपको royal study एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है, उसके बाद स्टडी मटेरियल में जाना है और वहां पर आपको MP Patwari analysis के PDF वाला ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है फोल्डर, वहां पर आपको डेट वाइज पूरा PDF डाली गई है, 16-15 की PDF डाली है, 16 की भी जल्द से जल्द PDF हम आपको प्रोवाइड कर देंगे, क्लियर है। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट एनालिसिस शिफ्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।